यो, what's up guys, कैसे आपसे भी लोग, welcome back to another game पे वडियो, तो guys, आज हम लोग तो बारा से खेलने जा रहे हैं, जी डिये 5, तो जैसे के आपसे भी लोग को याद होगा, कि कुछ दिनों पहले हम लोगों ने अपने best friend, underwater mafia को kidnap किया था, क्योंकि यार उसने हमारे घर से बहुत सारी महंगी महंगी, गाड़ियां चोरी करी थी, और वो हमारे दुश्मन, डगण बॉस के लिए काम कर रहा था, बटार उसको kidnap करने के बाद, जैसी ये बाद डगण बॉस को मालूम पड़ी, उसने अपने गुंडों की मदद से, ट्रावर को अपने घर से kidnap करवा दिया, और स सबसीन के बाद, ट्रावर को बचाना बहुत ज़्यादा important था, क्योंकि यार वो अपना बहुत अच्छा दोस्त है, हमेशा बुरे टाइम में काम आता है, बट यार ये काम ना बहुत ज़्यादा मश्किल था, एक बार को माल लोग की ट्रावर को बचाने के लिए, हम लोग जिसके तुरू वो हम सबको एक एक करके मरवा सकता है, अब ये सुनने के बाद में बहुत जाता है, डर गया था, बट इस सिचुएशन में एक ही बंदा याद आया, और वो था लेस्टर, बट यार आप लोग को तो मालुमी होगा कि लेस्टर की हालत पिछले एक मंज से ब लोग ने वहाँ पर चुप चाप से एंट्री मारी, और वहाँ के सभी गार्ट को मार के वो इंजेक्शन चुरा लिया, और जैसे हमने उसे लाके लेस्टर को लगाया, लेस्टर को एक से दो घंटे के अंदर ही होश आ गया, और लगेली, लेस्टर को डगण बोस के उस प् FIB को दे दी थी, ताकि वो हमें ठूंडे, उसके बिहाफ पे हमें एके करके मार दें, बट डरने की क्या बात, जब तक लेस्टर है अपने साथ, तो लेस्टर ने भी एक बहुत अमेजिंग प्लान बनाया, FIB के वो सारे प्रूफ्स को मिटाने का, तो हमने क्या करा, पहले एक जाड़ू पोचे वाला बनके FIB की बिल्डिंग में अंट्री मारी, और वहां पर जाकर सफाई करते करते हम लोगों ने वहां पर कुछ बॉम प्लांट कर दिये, और फिर उस बिल्डिंग से बात निका कि बॉम ब्लास करे, और जैसे उस बिल्डिंग में आग लगी, त अभी फिलाल हम लोग बिल्कुल सेफ हैं, वैसे अभी न मेरे को एक गाड़ी चोई मैंने बाहर लाके खड़ी कर रहे थी, इस गाड़ी को पहले हम लोग चलके अंदर कर लेते हैं, और आज तो वैसे भी कुछ इंपोर्टन काम है जो कि मुझे फड़ावट से निप्टान टीवी देख रहा है, वाओ, बाहर इतना सब कुछ हो गया, और ये तो ऐसे एक्टिंग कर रहा है, जैसे इसने कुछ देखा ही नहीं, और ये देख भी क्या रहा है, भाई पता नहीं, एड आ रही है, या फिर कोई शो आ रहा है, मेरे को तो यही नहीं समझा रहा, रुक ज मालूम था कि आज यहां पर FIB आने वाली है, क्योंकि इन भाई साब जी ने जान मूझ के खुद से ही उन्हें यहां पर बुलाया था, मेंस इसने एक फेक नंबर से उन्हें कॉल करा, और बोल दिया कि इस घर में जो बंदा रहता है वो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल है, और हो सकता है तुमारी फाइल उसी ने चुराई हो, क्योंकि FIB को हमारे उपर पहले से ही शक था, और इसकी बात के बात वो हमारे उपर, मेंस हमारे घर में ढूनदा डांडी करने के लिए आये, और जब ढूनदा डांडी करने पर उन्हें कुछ ना मिले, तो उनका शक हमारे पर से खतम हो जाए, जो कि हुआ, वो लोग यहाँ पर आए, फिर चुपचाप से बेचारे यहाँ पर चले गए, फाई साब लेस्टर क्या ही दिमाग लगाते रहता है, लेकिन यार ये बात इसे हमें पहली बतानी चाहिए थी, बाए चंस अगर मेरे पास कोई गन वगएर है रहती, मैं तो ठोक देता है यार FIB वाले बंदों को, बट ठीक है यार मेरे पास सही है गन्स वगएरा नहीं थी, और मैंने उन्हें कुछ का भी नहीं, वरना तो यार लेने के देने पड़ जाते, और जैसी लेस्टर ठीक हुआ, उसके बाद हम लोग सीधा यही पर आ ग क्योंकि लेस्टर ने में साफ साफ बोला है, हो सकता है FIB के एजेंट्स हमारा पीछा करने हो, और वेट, यह मैं बाइग लेकर कहां पर जा रहा हूँ, मुझे लेस्टर ने यह भी बोला है कि मुझे अपने सारे काम निपता लेने हैं, क्योंकि उसने पूरा प्लान बना ल और किस तरीके से डगगन बोस और एल रूबयो का खेल खतम करना है, तो उसका काम करने के लिए हमें पहले थोड़े बहुत अपने काम निपता लेने होंगे, ताकि अगर वो एजेंट्स हमारा पीछा करने हो तो उनका भी डाउट क्लियर हो जाए, और हमारा भी कोई नुक करनी है, आकिर वो लोग भेज भी रहे हैं या फिर ने, तो वो कार महापर पुचानी है, तो उसके बाद सिधा ट्रावर को बचाने के मिशन में जुट जाना है सही से, क्योंकि भाई, ट्रावर इस नाइम पर सबसे ज्यादा इंपोर्टन है, फिलाल अभी अपना काम हो च और ट्रावर को बचाने के लिए उसने जो में पहला काम करने के लिए बोला है ना, भाई उसको तो सुनके ही थोड़ी बहुत हालत से खराब हो रही है, अब एर देखो इस ताइम ना अपने लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टन है कुछ वैपन्स, क्योंकि अपने पास को पूरे San Andreas की जितनी भी Ammunition Shop थी, वो सारी बंद करवा दिया और उसके अंदर की जितने भी वैपन्स देना, वो सारे के सारे खूद अपने पास मंगवाली हैं, क्योंकि इसको मालूम है कि हमें वैपन्स यही से मिलते थे, और अगर हमें वैपन ही नहीं मिलेगे, तो डगण उसको सारा, मतलब, सारा खतरा ही उसका खतम हो जाएगा, तो सबसे पहले में में वैपन्स का जुकार करना है, और वैपन्स हमें मिलने वाले हैं, मिलेटरी बेस में, तो लहसर ने मुझे बोला, करेक्ट साड़े तीन बजे, जो San Andreas वाला ब्रिज है ना, उसके नीचे से एक मिलेटरी का ट्रक जाएगा, उस मिलेटरी के ट्रक पे हमें उस ब्रिज के उपर से कूदना है, वैसे ब्रिज मैंने आपको सही से बताया है नहीं, एक मतलब हाईवे पे ब्रिज हो हैं, पहले वहाँ पर चलते हैं, और मुझे ये नी समझ आ रहा, कि आकिरकार मैं चलते ट् अगला काम बताएगा, ओके गाइस, तो अभी ना फिलाल मैं अपनी बाइक लेके सीधा उस ब्रिज पे पहुचने वाला हूँ, जसके नीचे से वो मिलेटरी का ट्रक होता हुआ जाएगा, और मुझे उसके उपर जंप मारके, उसमें से वेपन सुराने है, तो गाइस, यह तो फिलाल अभी ना मैं आगे कहा जाना हूँ, मुझे उपनी बाइक यहीं पर रोकनी चाहिए, और कोई ऐसा तरीका मुझे रूनना है, कि मिलेटरी का ट्रक यहां पर आए, तो मैं उसे किसी तरीकी से रोक दूओ, और उसे मेरे उपर शक भी ना हो, कि ट्रक किसी ने जान मुझके रुखवा है, तो मिरे साब से सबसे बेस तरीका यही रहेगा, कि हम लोग यहां पर उस टाइम पर ट्राफिक जैम लगा दे, अपने पास वेपन्स आ गए हैं, इससे जादा बढ़िया कुछ नहीं हो सकता, अभी मुझे जल्दी से जल्दी यहां से कोई गाड़ी उठानी है, और फटा-फट से नहीं निकलना चाहिए मुझे सीधा लेस्टर के पास, उसके पास जाना नहीं है, मुझे पहले उसे कॉल करके बता देना चाहिए कि अपना प्रॉपर काम हो जुका है, वेपन्स अपने पास आ गये हैं, अब हमें आगी क्या करना हो का तो फुल स्पीड भी में भगाता हुआ लेकर पहुत जगाओं सीधा लॉस सांटोस और अभी ना मेरी लेस्टर से भी कॉल पे बात हो गई है, वो हमें कह रहा है कि आज रात अपनी कायो पैरिको आइलेंड की फ्लाइट है, हम लोग वहां पर घूमने के भाने जा रहे हैं और हमें लेस्टर में से ट्रावर को कुछ भी करके रेस्क्यू करवा के ही वापिस आना है, तो मेंली जो लेस्टर का प्लान है, वो हर टाइम तो देखुबाए सकसफुल जाता ही है, इस प्लान पर मैं पूरा विश्वास करके साथ साथ जाने वाला हूँ, तो चलो गाईस आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, अगर आपको ये वाली वीडियो ची लगी हो तो फड़ा फट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना, इस वीडियो पर एम करते हैं 1.5 मिलियन लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ दल्ली से लाइक का बटन बाके गोल चैनल को सब्सक्राइब करना, बिलकुल मत भूलना, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा है, उसे फटा फट से दबा दो, और अगर आप इंस्टाग्राम पर हो, तो मुझे भी वाहाँ पर फोलो करना, मत भूलना, लिंक नीचे दिस्क्रिप्शन में है, तो ओके गाइस, आज कुस वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं के लिए वीडियो में, गुड बाई!